Hello everyone, welcome to the alert classes. तो आज हम डिस्कस करेंगे आपकी class 10th का chapter 05 life process. ये आपकी गोल्ड सीरीज़ है। अगर आपने अभी तक इसमें हमारा फर्स्ट लेक्चर नहीं देखा है तो आप पहले जाके वो देख लीजिए या इसके बाद आप वो देख लीजिएगा ताकि आपकी कंटिन्यूटी बनी रहे और आपको लेक्चर अच्छे तरीके से समझ में आए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आपकी ये साइंस की बुक का chapter 05 है, फर्स्ट चैप्टर लेक्चर इसका हो चुका है और ये सेकंड लेक्चर है। ओके, तो इसके अंदर हम जो डिस्कस करेंगे वो रेस्पायरेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। रेस्पायरेशन वो होता है जैसे कि आप जो सांस लेते हैं उसको हम रेस्पायरेशन बोलते हैं। ओके, तो रेस्पायरेशन आपका टू टाइप का होता है, ठीक है। Respiration involves two type. First होता है आपका गैसियस एक्सचेंज। तो गैसियस एक्सचेंज के अंदर क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल आप ये ले लीजिए कि आप जो सांस ले रहे हैं, ठीक है, वो आप रेस्पायरेशन कर रहे हैं और उसके अंदर आप गैसियस एक्सचेंज कर रहे हैं। तो जब आप सांस लेते हैं तो उसमें आप O2 लेते हैं यानी कि ऑक्सीजन लेते हैं, और जब आप बाहर छोड़ते हैं तो वो CO2 छोड़ते हैं, यानी कि ब्रीथ आउट करते हैं वो CO2 होती है। Okay, intake of oxygen from the atmosphere, ठीक है, जो ऑक्सीजन आप एटमॉस्फेयर से ले रहे हैं एंड रिलीज कर रहे हैं आप CO2 breathing में, ठीक है। अब सेकंड की हम बात करते हैं break down of simple food in order to release energy inside the cell. जो आप ब्रीथ आउट कर रहे हैं simple food, sorry break down कर रहे हैं सिंपल फूड का in order to release energy, उसमें से जो एनर्जी रिलीज हो रही है वो कहाँ जा रही है, हमारी सेल के अंदर। ओके, इसको बोलते हैं सेलुलर रेस्पायरेशन, ठीक है। Break down of glucose by various pathways, तो जो ग्लूकोज होता है उसका जो ब्रेकडाउन होता है वो बहुत सारे पाथ, पाथवेज में होता है। ओके, अब यहाँ पे हम देखेंगे breakdown of glucose by various pathways. Okay, अब ग्लूकोज का जो फॉर्मूला होता है आपका वो C six H twelve O six होता है। ओके, अब ये ग्लूकोज जो है कहाँ पर प्रेजेंट है, इन साइटोप्लाज्म। तो इसने क्या करा, फर्स्ट इसने पायरुविक एसिड प्लस एनर्जी, ठीक है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में इसने इसे ethanol plus CO2 plus energy में चेंज कर दिया, ठीक है। फर्मेंटेशन प्रोसेस होती है ये, फर्मेंटेशन जो होता है आपका ये process of conversion of pyruvic acid into ethanol, ठीक है, CO2 and energy by yeast. तो जो एब्सेंस होता है ऑक्सीजन का उसकी प्रेजेंस में इथेनॉल बनता है, ठीक है। उस इथेनॉल जो होता है वो फर्मेंटेशन होता है। फर्मेंटेशन किसे बोलेंगे, वो प्रोसेस जिसमें पायरुविक एसिड into ethanol, CO two and energy होती है, ठीक है। किसमें होता है? ईस्ट, बाय ईस्ट। ईस्ट जो करती है वो फर्मेंटेशन होता है। अब आप इस ग्लूकोज को ही लीजिए पायरुविक एसिड प्लस एनर्जी में, अब इसके अंदर इनसफिशिएंट ऑक्सीजन है, ठीक है, लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी, ठीक है, lactic acid plus energy, accumulation of lactic acid cause muscles fatigue, it occurs after rigorous exercise. अब देखिए lactic acid cause muscles fatigue, ठीक है, lactic acid plus energy, accumulation of आपकी जो मसल्स होती हैं, आप ऐसे समझिए जैसे कि आपने देखा होगा जिम में आप गए फर्स्ट डे, तो आपने खूब मेहनत से एक्सरसाइज करी, आपको जो भी सेट, जैसे कि आपको कोई काम थोड़ा पाँच मिनट करना था, आपने कहा अरे नहीं हमें तो पेन नहीं हो रहा, लाभ हम कर रहे हैं, तो आप उसे पाँच से पंद्रह मिनट तक कर दिए। या कोई लेबर वर्क, जैसे कि लेबर वर्क जो होता है घर का, फॉर एग्जांपल जैसे कि कोई काम आप नहीं कर रहे और उसमें आपने आपने करा पहली बार, तो उसमें आप अपनी बॉडी से ज़्यादा वर्क कर चुके, क्योंकि आपको आइडिया तो हुआ नहीं कि आप ये सब रोज़ तो करते नहीं है। फॉर एग्जांपल जो सफाई वगैरह होती है तो आर ओ की, उसमें आप लग जाते हैं, तो उसके बाद आपकी मसल्स पेन करते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, मसल्स फैटिक होता है, तो ये जो होता है ये लैक्टिक एसिड की वजह से होता है, ओके। या और ये ज़्यादातर फर्स्ट डे एक्सरसाइज करने पर, उसके बाद दूसरे दिन आप जो काम आप पाँच मिनट करना था आपने पंद्रह मिनट करा, फिर आप वो दो मिनट भी नहीं कर पाते क्योंकि पेन ही इतना होता है, ठीक है। Pyruvic acid plus energy, presence of oxygen. अब इसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट है किसके अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया, तो C O two plus water plus energy, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर आ गई। तो आप ये देखिए पायरुविक एसिड प्लस एनर्जी के साथ अगर ऑक्सीजन एब्सेंट है तो वो प्रोसेस आपकी हो रही है ईस्ट में, इनसफिशिएंट ऑक्सीजन है, ठीक है, तो वो मसल्स फैटिक हो रही है, यानी कि आपकी मसल्स में पेन हो रहा है। अगर आपके प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन है इन माइटोकॉन्ड्रिया तो वो आपको एनर्जी दे रही है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं रेस्पिरेशन में, ठीक है। रेस्पिरेशन जो होता है आपका aerobic and anaerobic two type का होता है। फर्स्ट हम देखते हैं कि इनमें डिफरेंस क्या है। Take place in the presence of oxygen, ये जो होते हैं प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, इसमें ऑक्सीजन प्रेजेंस हो मतलब प्रेजेंट होती है और इनके अंदर एब्सेंट होती है ऑक्सीजन। एनाएरोबिक रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन एब्सेंट हो। ये किसमें होते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया में। एरोबिक रेस्पिरेशन कहाँ होगा आपका, माइटोकॉन्ड्रिया में। एनाएरोबिक रेस्पिरेशन आपका कहाँ होगा, साइटोप्लाज्म में।
End product are CO2 and H2O। इसका जो एंड प्रोडक्ट बनेगा वो CO2 and H2O बनेगा एरोबिक में, और इनका एंड प्रोडक्ट क्या होगा, एल्कोहल और लैक्टिक एसिड। ठीक है, एनारोबिक रेस्पिरेशन का एंड प्रोडक्ट एल्कोहल और लैक्टिक एसिड होगा। इसमें क्या होगा, more amount of energy is release. इसमें क्या होगा, less amount of energy is release. Anaerobic में एनर्जी जो होगी वो कम रिलीज होगी, एरोबिक में आपकी एनर्जी ज़्यादा रिलीज होगी। तो ये डिफरेंस होते हैं, तो इनको आप अच्छी तरह याद कर लीजिए। अब हम बात करेंगे ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम की। Okay, passage of air through the respiratory system. सबसे पहले नोस्ट्रिल्स आए, फिर नेसल पैसेज आए। देखिए आप, नेसल पैसेज आ गया आपका, नेसल कैविटी आ गई, ठीक है, फेरिंग्स हो गए, लैरिंग्स हो गए आपके, ट्रैकिया हो गई। देखिए यहाँ पर फेरिंग्स, लैरिंग्स, ये आपकी ट्रैकिया हो गई, ब्रोंकी हो गई आपकी, एल्वियोलाई हो गई, और ब्लड कैपिलरी, ये ब्लड कैपिलर, कैपिलरीज हो गई आपकी ब्रोंकी से एल्वियोलाई तक। ओके, लंग्स में, ठीक है। मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग, ये ब्रीथिंग का आपका मैकेनिज्म है, तो आप इसको याद कर लीजिएगा। हमारा नोस्ट्रल से स्टार्ट होगा और ब्लड कैपिलरीज पर आ जाता है, ठीक है। अब देखिए ये आपका एल्वियोलाई हो गया जो लंग्स में प्रेजेंट होती है, ये इसका बड़ा दर के इमेज है, ठीक है। ये तो ये आपकी रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल्स होते हैं एल्वियोलाई। तो आप इस डायग्राम को अच्छी तरह देख लीजिएगा, ये ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम का है, और ताकि आपको अच्छी तरह ही याद हो सके। अब मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग की हम बात करेंगे, इसमें हम इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन की बात करेंगे। तो during inhalation the thoracic cavity, chest cavity expand. तो देखा होगा आपने, जब आप सांस लेते हैं तो आपकी जो चेस्ट होती है वो बड़ी हो जाती है, यानी कि आपकी छाती बड़ी हो जाती है, क्योंकि उस वक्त आप ऑक्सीजन ले रहे होते हैं। जब आपने एयर ली, ठीक है, अपने अंदर आपने एयर ली, तो उस वजह से आपके लंग्स जो होते हैं वो फूल जाते हैं, और जब आपके लंग्स फूलते हैं तो जाहिर सी बात है आपकी चेस्ट भी एक्सपेंड होगी, यानी कि फैलेगी, बड़ी होगी। और जब आप एयर ब्रीथ आउट करते हैं, ठीक है, CO2 छोड़ते हैं या एयर ब्रीथ आउट करते हैं, तो आपकी जो थोरेसिक कैविटी होगी वो कॉन्ट्रैक्ट होगी, क्योंकि आपके लंग्स जो है उनमें से एयर जाएगी, ठीक है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट होगी, ठीक है।
तो देखिए आप, एक्सेलेशन में थोरेसिक कैविटी कॉन्ट्रैक्ट्स। अब जब ऐसा होगा इनहेलेशन में, जब आपकी छाती फूलेगी यानी चेस्ट आपकी एक्सपेंड करेगी, तो आपकी जो रिब्स होंगी, यानी कि हिंदी में समझिए आप पसलियाँ, ठीक है, जो आपकी रिब्स होंगी वो लिफ्ट अप करेंगी, यानी कि ऊपर की तरफ आएंगी, ठीक है। और इसमें जो होगा रिब्स जब वो ऊपर आ गई, अब वो नीचे जाएंगी downward. Okay, diaphragm become flat in shape. इसमें जो डाई-, डायफ्राम होगा वो फ्लैट इन शेप होगा। डायफ्राम बिकम्स डोम शेप, इसमें जो होगा डोम शेप्ड होगा। वॉल्यूम ऑफ लंग्स इंक्रीज, जब वो लंग्स का वॉल्यूम इंक्रीज करेगा तभी तो आपकी चेस्ट एक्सपेंड करेगी, नहीं तो जब वॉल्यूम ही इंक्रीज नहीं कर रहा तो ज़रूरत ही क्या है चेस्ट को एक्सपेंड होने की, ठीक है। Increase and air enters the lungs, और जब आपका लंग्स का वॉल्यूम इंक्रीज करेगा तो कॉमन सी बात है कि उसमें एयर एंटर होगी। ओके, अब इसमें क्या हो रहा है, वॉल्यूम ऑफ लंग्स डिक्रीज हो रहा है, रीजन साफ सा, air exist from the lungs, air अपने लंग्स से निकल गई तो लंग्स डिक्रीज हो गए। ओके, ये आपका डायग्राम है, तो आप इसको देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके जो चेस्ट है ये बढ़ एक्सपेंड है और यहाँ पे आपकी चेस्ट देख सकते हैं आप छोटी है, यहाँ पर आपकी चेस्ट इनहेलेशन में आपकी बड़ी हो रही है और एक्सहेलेशन में छोटी हो रही है, ठीक है, ये आप देख लीजिएगा। Exchange of gases between alveolus, blood and tissue. अब हम बात करेंगे जो गैसियस एक्सचेंज होता है एल्वियोलस में, ब्लड में एंड टिश्यू में, उसके बारे में। फर्स्ट हम देखते हैं एयर। एयर क्या होता है, एयर रिच होती है O2 से। देखिए हम प्योर ऑक्सीजन तो ले नहीं सकते, अगर प्योर ऑक्सीजन लेंगे तो नुकसान और फिर CO2 लेंगे तो नुकसान, तो हम जो लेते हैं वो एयर लेते हैं, उसमें मिक्स सब होता है गैसेस, ठीक है। अब एयर हमारे कहाँ गई, ब्लड में, बाइंड विद हीमोग्लोबिन, किससे बाइंड हुई, हीमोग्लोबिन से, in RBC. O2 is released in, उसके बाद O2 released हुई इन एल्वियोलस से थ्रू ब्लड वेसल्स टिश्यू। सबसे पहली बात आपकी एयर जो है वो ब्लड में गई, फिर बाइंड हुई हीमोग्लोबिन से। हीमोग्लोबिन क्या है, कहाँ पर प्रेजेंट है, आरबीसी में। आरबीसी आपकी ब्लड सेल्स हो गई। O2 आपका रिलीज हुआ उसके बाद इन एल्वियोलस में।
थ्रू किसके जरिए? ब्लड वेसल्स। और ब्लड वेसल्स कहाँ थी? टिश्यू में। ओके, अब हम सेकंड की बात करेंगे CO2 की। CO2 release in blood, CO2 कहाँ रिलीज हुआ? ब्लड में। डिजॉल्व कहाँ हुआ? ब्लड में। उसके बाद blood vessels release in alveolar sac, और रिलीज कहाँ होता है? एल्वियोलर सैक में। सेंड आउट थ्रू नॉस्ट्रिल्स, और जब हम CO2 बाहर करते हैं किसके जरिए? नॉस्ट्रिल्स के, फ्रॉम टिश्यू। ओके, अब टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म की बात करें हम, use atmospheric oxygen for respiration, ठीक है, फॉर रेस्पिरेशन। एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म जो है आपके use dissolve oxygen from for respiration. Terrestrial जो होते हैं, जो ऑक्सीजन होती है वो एटमॉस्फेयर में होती है, उसका यूज करते हैं रेस्पिरेशन के लिए। एक्वाटिक एनिमल आपके जो ऑक्सीजन डिजॉल्व होती है उसका यूज करते हैं। ओके, इसके लिए रेस्पिरेशन के। अब हम बात करते हैं रेस्पिरेशन इन प्लांट्स की। Respiration in plant is simpler than the respiration in animals. Plants का जो रेस्पिरेशन है वो सिंपल है एनिमल्स के रेस्पिरेशन से। गैसियस एक्सचेंज अकर थ्रू, ठीक है। स्टोमेटा इन लीफ, इसमें स्टोमेटा प्रेजेंट होते हैं लीव्स में, लेंटिसेल्स इन स्टेम और third general surface of the root, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन एंड एक्सक्रीशन की अब हम बात करेंगे। Human being like other multicellular organism need regular supply of food. Human beings होते हैं और जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उन्हें रेगुलर फूड सप्लाई चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए और बहुत सी चीज़ें हैं जो उन्हें डेली बेसिस पे चाहिए, यानी कि रेगुलर चाहिए, तभी वो सर्वाइव कर सकते हैं, अदरवाइज वो डेड है, ठीक है। This function is performed by circulatory system और ट्रांसपोर्ट सिस्टम, और इसको हम कहते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम या transport system. Okay, the circulatory system is human being consist of. अब जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है ह्यूमन बींग्स में वो आपका हार्ट हो गया, आर्टरीज एंड वेन्स हो गए, ब्लड एंड लिम्फ लिम्फ हो गया, ठीक है। हार्ट क्या करता है? पंपिंग ऑर्गन। हार्ट जो आपका पंपिंग ऑर्गन है, यानी कि आपकी बॉडी में हार्ट ऐसे मान लीजिए आप ये मोटर का काम कर रहा है जो ब्लड को लगातार पंप कर रहा है आपकी बॉडी में। आर्टरीज एंड वेन क्या कर रही हैं? ब्लड वेसल्स है, ठीक है। ये जो होती हैं ये ब्लड वेसल्स होती हैं। अ सर्कुलेटरी मीडियम और बॉडी ब्लड एंड लिम्फ आपका एक सर्कुलेटरी मीडियम है, ठीक है। अगर इनमें से एक भी चीज़ कम हो जाए तो समझ लीजिए आदमी कहीं का कहीं होगा। अब हम बात करते हैं लंग्स की, ठीक है।
अब देखिए ये जो ब्लू वाला है ये ऑक्सी ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, ठीक है, और ये वाला आपका येलो वाला ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। तो आप ऐसे मानिए कि सबसे पहले आपकी बॉडी के अंदर लंग्स है, आपने ऑक्सीजन ली, अब वो आपकी चल दी, ठीक है, यहाँ से पल्मोनरी वेन्स ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, लेकर कहाँ गई, लेफ्ट एट्रियम में। लेफ्ट एट्रियम से आपके लेफ्ट वेंट्रिकल में आई, लेफ्ट वेंट्रिकल से होता हुआ आपका blood main artery aorta main artery में आया, जैसे अरोटा ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, थर्ड पोर्शन। उसके बाद आपको बॉडी ऑर्गन्स में ये गया, ठीक है, ब्लड। उसके बाद आपका जो बॉडी ऑर्गन्स में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो मेन वेन, वेन के जरिए आपका राइट एट्रियम में आया। एक बात याद रखिएगा, यहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन की बात हो रही है, ठीक है, जो आपका ब्लड सर्कुलेशन है वो चलना है, ठीक है। राइट एट्रियम में आया, राइट एट्रियम से आपका राइट वेंट्रिकल में आया, उसके बाद आपका पल्मोनरी आर्टरी से होता हुआ डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वापस लंग्स में आया। अब यहाँ पे ये दोबारा से रिफिल होगा, ऐसे मान लीजिए आप कि ये यहाँ पे दोबारा से ऑक्सीजन लेगा और फिर चल देगा। तो ये साइकिल चलती रहती है ब्लड सर्कुलेशन, ठीक है। ये diagram to show blood circulation in human body. तो ये जो आपका डायग्राम था ब्लड सर्कुलेशन का था। अब लंग्स से ऑक्सीजन रिफिल करे, ऑक्सीजन फिल करेगा, जो अपने ऑक्सीजन लेगा, फिर पल्मोनरी वेन से ऑक्सीजनेटेड ब्लड, फिर होता हुआ आपका बॉडी ऑर्गन्स में जाएगा, बॉडी ऑर्गन्स से होता हुआ आपके वापस लंग्स में जाएगा, ठीक है। तो ये ब्लड सर्कुलेशन का डायग्राम था। ये बहुत ही सिंपल है यहाँ पर आपके टेंथ में। आगे जाके आपको ये जब आप पढ़ोगे ना तब आप ये कहोगे कि ये हो क्या गया, ठीक है, क्योंकि इलेवेंथ में ये पूरी तरीके से आपका एक्सप्लेन है। अब हम बात करेंगे डबल सर्कुलेशन की। Blood travels twice through the heart in one complete cycle of body. Blood जो आपका ट्रेवल करता है ट्वाइस करता है हार्ट में, एक कंप्लीट साइकिल में जो आपकी बॉडी में होती है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको क्लियर डायग्राम दिख जाएगा कि किस तरीके से वर्क करता है। Direction of blood flow through human heart, ठीक है, ह्यूमन हार्ट का ब्लड फ्लो है। अब हम बात करेंगे पल्मोनरी सर्कुलेशन की, ठीक है। तो पल्मोनरी सर्कुलेशन जो होता है, ब्लड जो होता है, blood moves from the heart to the lungs and back to the heart. अब इसमें क्या होता है, ब्लड जो होता है मूव करता है हार्ट से लंग्स पे, ठीक है, और फिर वापस कहाँ आ जाता है, हार्ट में।
सिस्टमेटिक सर्कुलेशन की हम बात करेंगे। Blood moves from the heart to rest of the body and back to the heart. अब इसमें क्या होता है, ब्लड पूरी बॉडी में घूम के वापस कहाँ आ जाता है, हार्ट से चला हार्ट में आ गया, ठीक है, रिटर्न हार्ट में आ जाता है, ठीक है। ये होता है सिस्टमिक सर्कुलेशन और पल्मोनरी सर्कुलेशन। अब हम बात करेंगे ब्लड, अब फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। इसमें दो होते हैं, ग्रैंडुलर कंपोनेंट और लिक्विड कंपोनेंट। ग्रैंडुलर कंपोनेंट आपके हो गए ब्लड कार्पस्कल्स और लिक्विड कंपोनेंट हो गए आपके प्लाज्मा। तो अब इसके अंदर क्या होता है, ब्लड कार्पस्कल्स में RBCs carries gas O two C O two. RBC जो होती हैं, जो ब्लड सेल्स होती हैं, वो क्या कैरी करती हैं, ऑक्सीजन को और सी ओ टू को, और contain haemoglobin impart red colour to the blood. अब जो हीमोग्लोबिन होता है वो रेड कलर देता है आरबीसी को, ठीक है। ब्लड प्लेटलेट्स होती हैं, हेल्प इन ब्लड क्लॉटिंग। अब जैसे कि आपके कोई कट लग गया, आपने देखा होगा कि वहाँ पे आपके थिक ब्लड हो जाता है, यानी कि खून गाढ़ा सा हो जाता है और वहीं के वहीं जम जाता है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, प्लेटलेट्स होती हैं जो ब्लड क्लॉटिंग कराती हैं, ओके, ब्लड को क्लॉट कराती हैं। अब हम बात करेंगे डब्ल्यूबीसी की। Provide body defence by engulfing the germ and producing antibodies. अब आपकी बॉडी में कोई जर्म चला गया, ठीक है, तो उसको खाने का काम कौन करेगी, डब्ल्यूबीसी, वाइट ब्लड सेल्स, और उसके खिलाफ एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेगी कि भाई इस तरीके का जर्म आ जाता है और इसके खिलाफ हमें ये काम करना है, ये वाली एंटीबॉडी हमारी काम करेगी। तो ये काम आपका डब्ल्यूबीसी का है। A yellow colour fluid contain 90% water and 10% organic substance like plasma, protein, base, albumin, globulin, inorganic minerals, ion, mineral ions. तो ये सब होता है आ येलो कलर फ्लूइड में, ठीक है। लिम्फ जो होता है आपका, a yellowish fluid escape from the blood capillaries, capillaries into the intercellular spaces. Space contain less protein than blood. Lymph flow from the tissue to the heart, assisting in transportation and destroying germ. ठीक है, तो ये बात आप समझ गए, जर्म को डिस्ट्रॉय कर रहा है, ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है, ठीक है, लिम्फ का ये वर्क है।
अब हम बात करेंगे ब्लड वेसल्स की। तो ब्लड वेसल्स में आपकी आर्टरीज एंड वेन्स आ गई। तो आर्टरीज जो होती हैं, फर्स्ट हम आर्टरीज में देखेंगे, carry oxygenated blood from heart to part, heart to body parts except pulmonary artery. Oxygenated blood को हार्ट से बॉडी पार्ट्स पे ले आते हैं सिवाय पल्मोनरी आर्टरी के। अब वेन्स क्या करती हैं, कैरी करती हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आपका वो ब्लड होता है जिसके अंदर ऑक्सीजन नहीं होती, सी ओ टू होती है। ऑक्सीजनेटेड ब्लड में आपकी ऑक्सीजन होती है यानी कि ओ टू होती है, ठीक है। और carry deoxygenated blood from body parts to heart except pulmonary artery, ठीक है। ये कैरी करेगा पूरी बॉडी का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सिवाय पल्मोनरी वेन के। और या आर्टरी है और या वेन है, इस बात को याद आप रखिएगा। ऑल्सो कॉल्ड डिस्ट्रीब्यूटिंग वेसल्स, ये जो होती हैं डिस्ट्रीब्यूटिंग वेसल्स होती हैं, ऑल्सो कॉल्ड कलेक्टिंग वेसल्स, और ये वेसल्स कलेक्टिंग होती हैं। ये थिक एंड इलास्टिक होती हैं, ये थिन एंड लेस इलास्टिक होती हैं। ये डीप सीटेड होती हैं, ये superficial as compare to arteries, ठीक है। ये सुपरफिशियल होती हैं as compare to arteries. There are, अब हम करेंगे ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स की बात। There are two main conducting pathways in plant. Plant में जो होते हैं दो मेन कंडक्टिंग पाथवेज होते हैं प्लांट्स में, xylem and phloem. Carries water and minerals from the root to other part of the plants. अब इसमें क्या होता है, रूट जो होती है वो कैरी करती है वाटर को, और जो मड में प्रेजेंट होते हैं मिनरल्स उनको लेते हैं हम रूट के थ्रू प्लांट्स जाइलम में, ठीक है। फ्लोएम क्या करता है आपका, कैरी करता है product of photosynthesis from leaf to the other parts of the plant. Photosynthesis from leaves के जो लीव्स के अलावा जो प्लांट के जो अदर पार्ट्स होते हैं वहाँ से। नो एनर्जी इज यूज, इसमें एनर्जी यूज्ड नहीं होती, इसमें एनर्जी यूज्ड होती है फ्रॉम एटीपी, ठीक है। फ्लोएम में जो एनर्जी यूज होती है एटीपी होती है। अब हम बात करेंगे ट्रांसपायरेशन की। Transpiration is the process of loss of water and water as vapour, मतलब ट्रांसपायरेशन में जो वाटर का लॉस होता है वो भाप के फॉर्म में होता है, मतलब वेपर की फॉर्म में। From aerial part of the plant, plant के एरियल पार्ट से। अब इसका जो फंक्शन है, फर्स्ट हम बात करेंगे absorption and upward movement of water and minerals by creating pull. अब इसमें क्या होता है, एब्जॉर्प्शन होता है अपवर्ड मूवमेंट से वाटर एंड मिनरल्स का, और इसके लिए ये क्या बनाते हैं, एक पुल बनाते हैं। Help in temperature regulation in plants, और ये क्या करते हैं, टेम्परेचर रेगुलेशन में हेल्प करते हैं प्लांट्स में। Transport of food from leaves, leaves से फूड का ट्रांसपोर्ट करते हैं और इसको फूड फैक्ट्री बोलते हैं। To different part of the plant is called translocation. I hope आपका यहाँ तक क्लियर हो गया हो। इसके अलावा भी आपको कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या हमारा ग्रुप एंड चैनल दोनों फेसबुक इंस्टाग्राम पे आप हमें फॉलो कीजिए, यूट्यूब पे आप हमें सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ सकें। Okay, and thanks for watching.